नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो इस भर्ती के बारे में हम आपको डिटेल में बताएंगे कि कितनी पोस्ट पे भर्ती निकली हुई है, कौन-कौन सी पोस्ट पे भर्ती निकली हुई है, आपके लिए education qualification, physical requirement, height, weight, chest और जो भी जानकारी है हम आपको ए टू जेड देने की इस वीडियो में कोशिश करेंगे। तो दोस्तों लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि इस बार आर्मी ने पहली बार 2020 में बिल्कुल एग्जैक्ट यानी कि करेक्ट डेट बताई है कि आप इनकी जो भर्ती है वो कब होनी है। नहीं तो अभी तक दोस्तों ये अक्टूबर से सॉरी नवंबर से और मार्च 2021 तक का टाइम दे रहे थे, उसके बीच में भर्ती होनी है। लेकिन इस बार दोस्तों इन्होंने जो नवंबर में एक डेट दी गई है बिल्कुल करेक्ट डेट बत-, डेट बताई है कि यहाँ पर इस डेट को भर्ती होनी है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों, एंड तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बात और बता देना चाहता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि 99 पोस्ट पे वुमेन मिलिट्री पुलिस में लड़कियों की भर्ती निकली हुई थी। उसके लिए दोस्तों जो है वो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया समाप्त हो गई है और अभी उनके एडमिट कार्ड आने हैं। तो एडमिट कार्ड आने से पहले काफ़ी बड़ा ये हम इसको झटका बोल सकते हैं कि इंडियन आर्मी की तरफ से ये गर्ल्स के लिए बहुत बड़ा झटका दिया गया है। मैं भी इस बात को मानता हूँ, सहमत हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि जब एक तरफ लड़कों के लिए वही वैकेंसीज के लिए आप 45% मार्क्स पे उनके लिए कॉल लेटर दे रहे हैं, उनको भर्ती में शामिल होने का मौका दे रहे हैं, तो इनकी जो कट ऑफ है वो इतनी हाई क्यों? अभी मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे इस लाइन में ये जो चल रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो इनकी कट ऑफ है वो 85% लगाई गई है। यानी कि अगर 85% मार्क्स हैं आपके टेंथ में तभी आपके पास में कॉल लेटर आएगा और आप भर्ती में शामिल हो पाएंगे। ठीक है, तो पूरी जानकारी हम आपको यहाँ पर देंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये, ये जो लाइन चल रही है यहाँ पर अभी उसके बारे में भी दिखाया जाएगा। तो ये बहुत ही गलत बात है दोस्तों, इनका 85% मार्क्स का तो बहुत ज़्यादा होते हैं। ये देखिए दोस्तों आ चुका है ये, यहाँ पर आप देख सकते हैं soldier GD women MP यानी कि मिलिट्री पुलिस। ठीक है, तो इसको मैं आपको पूरा पढ़ के बताऊंगा दोस्तों। ये देखिए, इसको पॉज कर देता हूं। तो ये लिखा हुआ है cut off percentage of 85% has been applied to shortlist candidates for further screening, email about this is being sent to all. ठीक है, तो इसका जो ईमेल है दोस्तों वो इनको पहुंचने लगा है कि अगर आपके 85% मार्क्स हैं तभी आपके लिए फर्दर स्क्रीनिंग के लिए बुलाया जाएगा। तो ये बहुत ही गलत बात है दोस्तों, इनके लिए भी भर्ती में शामिल होने का मौका दिया जाना चाहिए। अब 85% मार्क्स जिसके कम है वो इस भर्ती से ऑटोमेटिकली बाहर हो चुके हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अभी हम अपनी मेन वीडियो की तरफ चलते हैं, जहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि यहां पर जो भर्ती निकली हुई है वो कौन सी भर्ती है, कहां पर है, ठीक है, पूरी जानकारी हम आपको यहां पे देने वाले हैं। ये है दोस्तों Notification जो कि मैंने आपके सामने ही डाउनलोड की है। आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर आपको कभी भी कोई गलत न्यूज़ नहीं मिलती है। तो दोस्तों पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पर जो भर्ती है वो कौन-कौन सी ट्रेड के लिए है। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो भर्ती है वो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए है और यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होगी। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए और आपकी हाइट एक सौ सत्तर सेंटीमीटर, वेट आपका पचास के जी और चेस्ट आपका सतहत्तर सेंटीमीटर प्लस फाइव सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना जरूरी है। उसके बाद में दोस्तों आपका जो एजुकेशन क्यू आर है वो क्लास टेंथ पास होना चाहिए और 45% आपके मार्क्स होना चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट में आपके 33% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सोल्जर जीडी के लिए उसी ट्रेड के लिए 45% मार्क्स लिए जा रहे हैं और उसी ट्रेड के लिए लड़कियों से 85% मार्क्स लिए जा रहे हैं। इसी के बारे में मैं आपके लिए भी बता रहा था। नेक्स्ट है दोस्तों सोल्जर क्लर्क और एसकेटी, ठीक है। तो सोल्जर क्लर्क और एसकेटी की यहाँ पर जो भर्ती है इसके लिए आप सभी को पता है दोस्तों कि एज लिमिट जो है वो 17.6 यानी कि साढ़े सत्रह साल से तेईस साल तक ली जा रही है। आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना जरूरी है और आपकी जो हाइट है वो एक सौ बासठ सेंटीमीटर और यहाँ पर दोस्तों जो आपका वेट है पचास के जी और आपका चेस्ट 77 सेंटीमीटर लिया जाएगा। इस भर्ती में शामिल होने के लिए आपके पास में टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए। आप किसी भी सब्जेक्ट से हैं, आर्ट, कॉमर्स, साइंस, इसमें भर्ती देख सकते हैं। लेकिन जो आपका परसेंटेज है ओवरऑल परसेंटेज, परसेंटेज 60% और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में आपके 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपके फिजिकल रिक्वायरमेंट की। तो ये फिजिकल दोस्तों है जो आपको पता है कि आर्मी में सबसे पहले रनिंग होती है, उसके बाद में पुलअप्स होते हैं यानी कि बीम, फिर नाइन फीट डिच और जिगजैग बैलेंस। तो यहाँ पर दोस्तों 1.6 किलोमीटर रनिंग के लिए आपको यहाँ पर दो ग्रुप दिए जाएंगे। फर्स्ट ग्रुप पाँच मिनट तीस सेकंड तक होगा, जिसके लिए आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने जो पहले ग्रुप यानी कि 1600 मीटर की रनिंग के लिए पाँच मिनट तीस सेकंड से पहले या फिर पाँच मिनट तीस सेकंड तक पास किए तो आपको 60 मार्क्स दिए जाएंगे और आप ग्रुप वन में आएंगे। उसके बाद में दोस्तों अगर आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक अगर पास करते हैं तो आपको 48 मार्क्स दिए जाएंगे और आप ग्रुप सेकंड में आएंगे, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर पुलअप्स दी गई हैं दोस्तों, तो अगर आप 10 पुलअप्स लगाएंगे तो आपको 40 मार्क्स, 9 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 33 मार्क्स, 8 पुलअप्स लगाते हैं तो आपको 27 मार्क्स और 7 पुलअप्स में आपको 21 मार्क्स और 6 पुलअप्स में आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे। 9 फीट डिच यानी कि गड्ढा जो होता है, एक 9 फीट का गड्ढा टाइप का होता है, उसको आपको कूद के पार करना होता है। उसके लिए आपको नीड टू क्वालिफाई, इसके लिए आपको केवल क्वालिफाई करना है, कोई भी आपको इसके लिए नंबर नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। जिगजैग बैलेंस होता है दोस्तों, तो जिगजैग बैलेंस के बारे में साथ जिन्होंने पहले भर्ती देखी है उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं देखी है उनको मैं बता देना चाहता हूँ कि जिगजैग बैलेंस होता है दोस्तों, ज़मीन से करीब 2 फीट ऊंचे एक जो ट्रेन की पटरी यानी कि लाइन के टाइप का होता है, उस पर टेढ़ा मेढ़ा करके होता है, उस पर आपको चल के दूसरी तरफ पार करना होता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अब टाइम आ चुका है कि मैं आपको बताऊं कि ये जो भर्ती है वो कब है, इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे और इसके ये जो भर्ती है वो कहाँ कहाँ पे कहाँ पर निकली हुई है, ठीक है। तो आप सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस रोहतक, तो ये भर्ती है वो है आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस रोहतक के लिए। रोहतक है दोस्तों हरियाणा में, तो हरियाणा के कैंडिडेट्स के लिए ये जो भर्ती है वो निकल चुकी है। अब Rohtak ARO के अंडर यहाँ पर कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं, उन जिनके लिए भर्ती है उनके बारे में मैं आपके लिए बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो भर्ती है वो 19 नवंबर से 26 नवंबर के बीच में होनी है और इसकी बिल्कुल कंफर्म डेट बताई गई है। यहाँ पर कोई भी एग्जैक्ट मतलब पोस्टपोन होने की इसकी संभावना नहीं है। तो ये जो भर्ती है वो कहाँ पर होनी है हम आपको पूरी जानकारी देंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं army recruiting rally will be held for eligible male candidates of districts Rohtak, Jhajjar, Sonipat और पानीपत। मतलब Rohtak ARO के अंडर ये चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं, रोहतक, झज्जर, सोनीपत और पानीपत, जिनकी भर्ती 19 नवंबर 2020 से 26 नवंबर 2020 के बीच में होनी है। कहाँ पर होनी है? राजीव गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। राजीव गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? रोहतक में। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं जो दोस्तों आपके वो 20 सितंबर 2020 से 3 नवंबर 2020 तक चलेंगे। उसके बाद में आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर 4 नवंबर से आपके एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार आपको और बता दूं कि रोहतक, झज्जर, सोनीपत और पानीपत की भर्ती है 19 नवंबर 2020 से 26 नवंबर 2020 तक आपकी भर्ती होगी राजीव गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स रोहतक में। और आपकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं 20 सितंबर 2020 से 3 नवंबर 2020 के बीच में होने वाले हैं। और आपकी जो ईमेल आईडी है, मतलब रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर जो आपके एडमिट कार्ड आएंगे वो 4 नवंबर ऑनवर्ड्स आपके चार नवंबर से मतलब उन्नीस नवंबर के बीच में आपकी जो एडमिट कार्ड है वो पूरे आ जाएंगे, ठीक है। तो यही थी दोस्तों आज की भर्ती। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि मैं केवल अपने चैनल पर वही वीडियो डालता हूं जिनकी official Notification रिलीज हो चुकी होती है। मैं आपको बिल्कुल सबूत के साथ में दिखाता हूं, तो इसमें कोई भी डाउट नहीं है। ये बिल्कुल एग्जैक्ट भर्ती है, जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि यहाँ पर दोस्तों इस बार आर्मी ने पहली बार एग्जैक्ट डेट दी है कि ये जो भर्ती है वो 19 नवंबर 2020 से 26 नवंबर 2020 के बीच में होने वाली है। तो दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।